Hey everyone, welcome to Raj Economics and Commerce Classes. मैं हूं नीरज कुमार और आज मैं आप लोगों के बीच Indian Economy का नेक्स्ट टॉपिक को लेकर के आ गया हूं, जिसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं unemployment in India. ठीक है, आज का जो वीडियो होगा इसमें मैं डिस्कस करूंगा कि unemployment क्या होता है, डिफरेंट टर्मोलॉजी जिसे हम लोग unemployment के चैप्टर में यूज करते हैं। इसके साथ ही साथ मैं बताऊंगा unemployment के डिफरेंट टाइप्स कौन-कौन होते हैं। ठीक है, इसके बाद वीडियो आएगा जिसमें डिस्कस करेंगे कि इंडिया में unemployment रेट वगैरह अभी क्या है नहीं है, वो डेटा के बारे में डिस्कस हम लोग करेंगे। ठीक है, तो ये आप लोगों के लिए काफी हेल्पफुल होने वाला है। आप UPSC, BPSC, UGC-NET economics, JPSC, JSSC किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है। तो कृपया करके वीडियो को पूरा देखें, जितना ज्यादा हो सके शेयर कीजिए, है ना। अगर चैनल को अभी तो सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो भाई सब्सक्राइब कर लो यार, क्या जाता है इसमें, है ना। चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं unemployment के बारे में। सबसे पहले अगर बात की जाए unemployment का मतलब क्या होता है, तो unemployment का ना कुछ फीचर होता है। क्या होता है, ये कोई परमानेंट नेचर का नहीं होता है, हमेशा एग्जिस्ट करने वाला चीज नहीं है, वो कम ज्यादा होते ही रहता है। ठीक है, बट कहता है it implies, it applies only, only to abled bodied person, ठीक है, ऑफ वर्किंग एज, है ना। ये सिर्फ और सिर्फ ये टू होगा, टी ओ टू है ना, टी डब्ल्यू लिखा गया। It applies only to able bodied persons, मतलब वैसे लोग जो काम करने योग्य हों उन लोगों पे अप्लाई होता है ये, है ना। बच्चों और बूढ़ों पे अप्लाई ये टर्म नहीं होता है। ठीक है, मतलब सिंपली कहा गया है जो एज ग्रुप होता है 15 से 60 साल के बीच में, जो मेंटली और फिजिकली फिट है, काम करना चाहते हैं लेकिन काम नहीं मिल रहा है, तब उसे हम लोग क्या बोलेंगे, अनएम्प्लॉयड पर्सन कहेंगे। तो हम लोग कह सकते हैं an unemployed person is one who has ability to work, मतलब जिसके पास काम करने की क्षमता हो, विलिंगनेस टू वर्क हो, काम करने की इच्छा हो, एंड ऑफ वर्किंग एज, और इस वर्किंग एज में हो लेकिन उसे करंट वेज पर काम नहीं मिल रहा हो, तो उसे हम लोग कहेंगे अनएम्प्लॉयड पर्सन। ठीक है, मतलब ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं कि आप काम नहीं कर रहे हैं तो आप अनएम्प्लॉयड हो गए, बिल्कुल नहीं। क्या होना चाहिए, एबिलिटी टू वर्क होनी चाहिए, विलिंगनेस टू वर्क होनी चाहिए और वर्किंग एज में होना चाहिए। अगर इन सब सेटिस्फाई कर जाता है कंडीशन और उसके बाद करंट वेज पर अगर आपको जॉब नहीं मिल रहा है तो वो कहलाएगा unemployment. ठीक है, क्लियर है? तो जो उम्मीद है unemployment का मीनिंग अब आपका बहुत अच्छे से क्लियर होगा। भाई अब रीजंस का इंडिया में अगर कहा जाए unemployment, तो unemployment काफी ज्यादा है, है ना, और कोविड के बाद तो unemployment और भी बढ़ा है। तो आखिर क्या रीजन है कि इंडिया में इतने ज्यादा unemployment है? तो हम लोग कह सकते हैं slow economic growth. Economic growth उतना अभी भी अप टू मार्क नहीं है कि जो लोग अनएम्प्लॉयड है वो unemployment से दूर हो जाएं। अभी भी इकोनॉमिक ग्रोथ और फास्ट करने की आवश्यकता है ताकि जो वर्किंग एज वाले जो लोग हैं उन्हें जॉब मिल सके। दूसरा पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, जैसा कि आपको अच्छे से पता होगा हम लोग टॉपर बन गए हैं पॉपुलेशन में, रैंक वन में पहुंच गया है इंडिया, ठीक है, सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है ना। तो बहुत ज्यादा पॉपुलेशन होने के कारण से हर किसी को जॉब दे पाना पॉसिबल नहीं हो रहा है, तो ये एक रीजन है unemployment का, ठीक है। फिर है इम्प्रॉपर एजुकेशन सिस्टम। अगर एजुकेशन सिस्टम की बात की जाए तो इंडिया में अभी भी बहुत ही रिफॉर्मेशन की आवश्यकता है, ठीक है। बच्चे पढ़ रहे होते हैं, वो बस रीडिंग कर रहे हैं, समझते नहीं हैं, समझने की कोशिश नहीं करते हैं, ठीक है। कॉलेजेस में प्रोफेसर्स आ रहे हैं, है ना, बस आ रहे हैं जा रहे हैं, उनके पास काफी एबिलिटी है, काफी ट्रेंड प्रोफेसर्स हैं, फिर भी क्लास नहीं ले रहे हैं, आते हैं बोलते हैं हाँ भाई बच्चा तो खुद से पढ़ लेगा, कोई दिक्कत थोड़े। ये एक बहुत बड़ा समस्या है हमारे एजुकेशन सिस्टम में, ठीक है। लोग बात तो बहुत करते हैं कि हमारा एजुकेशन सिस्टम ऐसा है वैसा है, लेकिन हकीकत बात तो यही है कि इसमें इंप्रूवमेंट की बहुत ही आवश्यकता है। लोग स्किल्ड नहीं है, है ना। बच्चे पढ़, जैसे इकोनॉमिक्स ही पढ़ रहे, इकोनॉमिक्स पूरा ग्रेजुएशन पढ़ लिए, उसके बावजूद उन्हें सही से इकोनॉमिक्स के बारे में पता नहीं है, ठीक है। तो ये क्यों हो रहा है? क्योंकि उन बच्चों को सही से गाइडेंस नहीं मिला, है ना। ये उन समस्या को दूर किया जाए, किस प्रकार से बच्चों की जो इच्छाएं हैं उसके अकॉर्डिंगली उन्हें एजुकेशन दी जाए, उसके लिए उसे ट्रेंड किया जाए, इसकी आवश्यकता जरूर है, ठीक है। लेकिन क्योंकि इम्प्रॉपर एजुकेशन सिस्टम है तो ये भी एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है हमारे unemployment में। इसके अलावा mismatch between required skill and available skill. जैसे मान लीजिए हमें चाहिए ऐसा स्टूडेंट जो एक्सेल में वर्क कर सकता हो, रिक्वायर्ड स्किल क्या है? एक्सेल में वर्क करने वाला, और जो अवेलेबल स्किल जिसके पास है वो क्या है भाई, खाली वर्ड में काम करने जाता है, एमएस ऑफिस वर्ड की बात करना, ठीक है। लेकिन एमएस एक्सेल का जानकारी वाला चाहिए, ठीक है। तो वैसे केस में सिर्फ वर्ड में जो काम कर रहा है उसको तो जॉब नहीं मिलेगा ना। ये मिसमैच होता है, है ना। लोग according to job oriented education जो है उसकी बहुत ही कमी है, ठीक है।
फिर क्या है, limited effect of government planning. देखिए गवर्नमेंट प्लानिंग जो होता है, प्लानिंग में बड़ा अच्छा अच्छा बात कहा जाता है कि एजुकेशन पे इतना खर्च करेंगे, इतना ये खर्च करेंगे, इतना वो खर्च करेंगे, लेकिन हकीकत बात तो ये है, ठीक है, कि गवर्नमेंट की प्लानिंग में कहीं ना कहीं लूपहोल है, ठीक है। गवर्नमेंट के प्लानिंग में कुछ ना कुछ कमियाँ हैं जिसके कारण unemployment उतना अच्छा से नहीं सुधर रहा है, ठीक है। आजकल जो भी गवर्नमेंट, जो भी पार्टीज, जो भी पार्टियाँ हैं, ठीक है, चाहे आप इंडिया का कांग्रेस पार्टी हो, बीजेपी हो, आम आदमी पार्टी हो, ठीक है, बातें तो बहुत सारी करते हैं, क्लियर, सब लोग कहते हैं कि भाई ये जॉब दिला देंगे, ऐसे करेंगे, इतना रोजगार बढ़ाएँगे, उतना बढ़ाएँगे, लेकिन ये इलेक्शन जीतने के पहले तक होता है। इलेक्शन होने के बाद कहीं ना कहीं देखा जाता है प्रॉपर प्लानिंग की कमी देख, कमी होती है, ठीक है? अगर वो प्रॉपर प्लानिंग के साथ काम किया जाए तो unemployment पूरी तरह से मैं नहीं कहता खत्म हो जाएगा, लेकिन जितना unemployment अभी इंडिया में है उसमें काफी कमी आ सकती है, ठीक है। तो ये these are the main reason जिसके कारण इंडिया में अभी भी इतना ज्यादा unemployment है। और भी कई रीजंस हैं, है ना। जो लोग हैं, हमारे कंट्री के लोग हैं, वो कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा डिपेंडेंसी गवर्नमेंट पे भी रखते हैं, है ना। वो सोचते हैं कि भाई सरकार आएगी मेरे लिए कुछ कर देगी, अरे यार खुद से भी करने की कोशिश करना चाहिए लोगों को, ठीक है। तो चलिए, so these are the reasons, है ना, फिर उतना डिस्कशन नहीं करेंगे, मेन जो रीजन है वो याद रखिएगा, ठीक है। अब क्या है, वेरियस कॉन्सेप्ट्स अंडर unemployment. Unemployment के अंतर्गत बहुत सारे वेरियस कॉन्सेप्ट क्या-क्या हैं, कौन-कौन से कॉन्सेप्ट का बेसिकली यूज होता है उसके बारे में, ठीक है। तो अगर हम इसकी बात करें तो सबसे पहला लेबर सप्लाई। लेबर सप्लाई का मतलब क्या होता है? It refers to supply of labour that workers are willing to offer at different wage rate, है ना। डिफरेंट वेज रेट पे कितना काम ऑफर कर रहा है कि हाँ इतना काम हम करेंगे, ठीक है, वो होता है लेबर सप्लाई। इसको मेजर किया जाता है इन मेन डेज या इन आवर्स, ठीक है, आवर्स में भी मेजर करते हैं, घंटा में, ठीक है, या तो मेन डेज में। जैसे मान लीजिए आपके पास, आप दिन भर में टेन आवर्स मान लीजिए आप काम कर सकते हैं, ठीक है, आपके अंदर क्षमता कितना का है, टेन आवर्स का, लेकिन आप कहते हैं कि यार जितना वेज मिल रहा है इस हिसाब से हम छह घंटा काम करेंगे, ठीक है। तो लेबर अवेलेबल है कितना, दस घंटा के लिए, लेकिन वो काम करना रेडी कितना है, सिक्स आवर्स के लिए। उस वेज रेट पे वो कितना काम ऑफर कर रहा है, ये छह घंटा हो जाएगा लेबर सप्लाई। क्या हो जाएगा हमारा ये लेबर सप्लाई। तो लेबर सप्लाई का सिंपल सा क्या मीनिंग हुआ कि कितना वर्क, वर्कर जो है कितना विलिंगनेस है उसके अंदर वर्क करने का, ठीक है। तो labour supply is always related to wage rate, मतलब वेज रेट अगर ज्यादा है तो लोग ऑफर भी करेंगे, नहीं छह घंटा नहीं आठ घंटा काम करते और पैसा मिलेगा, ठीक है। कम वेज रेट मिला, कम ऑफर करना चाहते हैं, हाँ इतना ही काम करेंगे, ठीक है।
वहीं supply of labour can increase और decrease even when the number of workers remain constant. Simple सी बात है, लेबर सप्लाई बढ़ सकता है। मान लीजिए एक लेबर है जो काम कर सकता है दस घंटा, ठीक है, वो हो सकता है वो ऑफर करे पांच घंटा का तो लेबर सप्लाई पांच घंटा हो जाएगा, ठीक है। अगर वो ऑफर करता है चार घंटे का तो लेबर सप्लाई चार घंटे का हो जाएगा, ठीक है। तो लेब, नंबर ऑफ लेबर कांस्टेंट भी रहे तो लेबर सप्लाई अलग हो सकता है, बिकॉज लेबर सप्लाई का सिंपल सा मीनिंग है कि विलिंगनेस कितना है काम करने का, ठीक है, वो हो गया लेबर सप्लाई। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट पॉइंट अगर बढ़ते हैं तो नेक्स्ट वर्ड होता है लेबर फोर्स। लेबर फोर्स का मतलब होता है एक्चुअल नंबर, ठीक है, of person who are working और विलिंग टू वर्क। ऐसे लोग जो काम करना कर रहे हैं या फिर काम करना चाहते हैं, ठीक है, और वो वर्किंग एज में हो, मतलब 15 टू 60 इयर्स जो वर्किंग एज होता है इसमें हो, है ना, वो काम कर रहा हो या काम करने की इच्छा रखता हो, ठीक है, उसे हम लोग लेबर फोर्स बोलेंगे। ये वेज रेट से रिलेटेड नहीं है, जो भी काम करना चाहता है सब इसमें इंक्लूडेड होते हैं, ठीक है। And it is measured on the number of person, मतलब कितने लोग, है ना, वो लेबर फोर्स हो जाएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए एक घर में, अ, दस लोग हैं, ठीक है, टेन पीपल, राइट, जिसमें से छह लोग हैं जो पंद्रह से साठ साल के वर्किंग एज में हैं और ये लोग काम करना चाहते हैं और कुछ लोग इसमें काम कर भी रहे हैं, तो लेबर फोर्स हमारा छह हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद का टर्म आता है वर्क फोर्स। तो वर्क फोर्स मतलब एक्चुअली जो वर्क कर रहा है, देखिए ध्यान से समझिएगा, लेबर फोर्स मैंने कहा ना एक फैमिली में दस लोग हैं, ठीक है, जिसमें से पंद्रह से साठ साल के बीच वाला एज ग्रुप में छह लोग हैं, ये छह हो गया लेबर फोर्स। मान लीजिए इसमें तीन लोग काम कर रहे हैं, तीन लोग काम नहीं कर रहे हैं, ठीक है, ये जो तीन काम कर रहे हैं ये वर्क फोर्स में आया और टोटल छह जो है वो हमारा क्या हो गया, ये लेबर फोर्स हो गया। तो ये तीन लोग जो बच गए ना, जो लोग काम नहीं कर रहे, दे आर अनएम्प्लॉयड। तो अनएम्प्लॉयड पर्सन जो होता है, अनएम्प्लॉयड का फॉर्मूला क्या हो सकता है unemployment का, labour force, labour force minus work force, ठीक है। देखिए तो क्या बचेगा, अनएम्प्लॉयड बचेगा। छह लोग लेबर फोर्स में थे ना, तीन लोग काम कर रहे हैं, दे आर वर्क फोर्स, है ना, तीन लोग काम नहीं कर रहे हैं, ये तीन जो हो गया, छह में तीन माइनस तीन बचा जो, ये हमारा क्या हो गया, unemployment, ठीक है, वो अनएम्प्लॉयड पर्सन हो गए। क्लियर? तो वर्क फोर्स का मतलब क्या हो गया, सिंपली जो काम कर रहे हैं, है ना, ये शामिल उसको नहीं करता है जो विलिंगनेस रख रहा है काम करने का, उसकी बात नहीं करता है, ये सिंपली बात करता है जो काम एक्चुअली में कर रहे हैं, ठीक है, तो दे आर वर्क फोर्स। क्लियर? तो इसी से रिलेटेड कुछ, अ, चीजें हैं, कुछ निकालने का फॉर्मूलाज दिया हुआ है। क्या है, नंबर ऑफ पर्सन अनएम्प्लॉयड अगर निकालना है, अभी मैंने बताया labour force minus work force कर देंगे, है ना। जैसे लेबर फोर्स मान लीजिए, अ, सौ है और उसमें से काम वर्क फोर्स मान लीजिए साठ है, तो चालीस बचे, चालीस क्या हो गया, नंबर ऑफ अनएम्प्लॉयड पर्सन, ठीक है।
अब रेट ऑफ unemployment निकाला जाए तो नंबर ऑफ पर्सन अनएम्प्लॉयड बटा टोटल लेबर फोर्स इंटू हंड्रेड। जैसे या इस एग्जांपल के अकॉर्डिंगली चालीस हमारा क्या है, चालीस हमारा अनएम्प्लॉयड पर्सन है, है ना, और टोटल लेबर फोर्स कितना था, हंड्रेड मान के चले थे, हंड्रेड है, इंटू हंड्रेड कर देंगे तो ये फोर्टी परसेंट जो है ये हमारा क्या हो गया, unemployment रेट हो गया, ठीक है। अब है प्रोपोर्शन ऑफ अनएम्प्लॉयड की बात करेंगे तो simply number of person employed बटा टोटल पॉपुलेशन इंटू हंड्रेड। मान लीजिए टोटल पॉपुलेशन हमारा दो सौ है, कितना है टोटल पॉपुलेशन हमारा, मान लीजिए दो सौ है, ठीक है। तो इस, इस एग्जाम्पल के accordingly number of person unemployed कितना है, चालीस है, divided by total population दो सौ इंटू हंड्रेड, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, टू ट्वेंटी परसेंट, मतलब पूरा पॉपुलेशन में ट्वेंटी परसेंट जो है वो क्या है, अनएम्प्लॉयड है, ठीक है, क्लियर है। अब अगर बात करेंगे लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट, मतलब लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट क्या है, तो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट का मतलब क्या हो गया, labour force divided by total population into hundred. जैसे इसके अकॉर्डिंगली लेबर फोर्स हमारा सौ है, हंड्रेड माने थे तो हंड्रेड बाय टोटल पॉपुलेशन कितना है, टू हंड्रेड टोटल पॉपुलेशन है इंटू हंड्रेड, क्या हो गया हमारा फिफ्टी परसेंट जो है वो क्या है, लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट हुआ यहाँ, ठीक है। अब उसी तरह से वर्क फोर्स पार्टिसिपेशन रेट क्या हो जाएगा, work force divided by total population into hundred. तो वर्क फोर्स यहाँ कितना माने थे, यहाँ पे सिक्सटी माने हुए हैं ना, तो सिक्सटी बाय टोटल पॉपुलेशन कितना है हमारा टू हंड्रेड, यहाँ पे अज्यूम किया हुआ है, ये हंड्रेड, ये कैंसल, बचा कितना थर्टी परसेंट। ये थर्टी परसेंट जो है वो क्या है, वर्क फोर्स है हमारा। क्लियर, मुझे उम्मीद है यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर यहाँ तक समझ में आ गया है तो अब हम लोग आगे देखते हैं इसके डिफरेंट टाइप्स ऑफ unemployment क्या-क्या होते हैं, ठीक है। सबसे पहला नंबर कहता है unemployment का टाइप की बात करें तो बेसिकली दो कैटेगरी होता है, ठीक है। क्या है, वॉलेंट्री unemployment और इनवॉलेंट्री unemployment, ठीक है। तो वॉलेंट्री एम्प्लॉयमेंट क्या है, कहते हैं ऐसा सिचुएशन जहाँ person who are able to work are not willing to work, काम करने योग्य है बट वो काम करना नहीं चाहता है, ठीक है, तो वो क्या होगा, वॉलेंट्री unemployment, ठीक है। मतलब जॉब अवेलेबल है बट लोगों में इच्छा ही नहीं है काम करने का, they are unwilling to work, ठीक है। अगर ऐसा सिचुएशन है तो वो वॉलेंट्री unemployment होगा। जैसे मान लीजिए आप, आपके पास जॉब अवेलेबल है, आप चाहे तो काम कर सकते हैं, लेकिन कहते हैं यार नहीं करेंगे काम, कौन इतना मेहनत करता है, ठीक है। अगर ऐसी सोच आप में आ जाए तो वो जो unemployment होगा वो कैसा होगा, वॉलेंट्री unemployment का नेचर होगा, ठीक है।
लेकिन इनवॉलेंट्री unemployment की बात करें तो सिंपल सी बात है, एबल बॉडीड पीपल हो, मतलब काम करने योग्य व्यक्ति हो, काम करना चाहता हो, but do not have any job, मतलब जॉब की अवेलेबिलिटी नहीं है, जिस कारण से वो बेरोजगार है, तो वो क्या कहलाएगा? इनवॉलेंट्री unemployment, अनैच्छिक बेरोजगारी। मतलब आप इच्छा से बेरोजगार नहीं हो, वॉलेंट्री था ऐच्छिक बेरोजगारी, इच्छा से आप बेरोजगार हो, ठीक है। और इनवॉलेंट्री क्या हो गया कि आपकी इच्छा नहीं, आप इच्छा से बेरोजगार नहीं हो, बल्कि आप कि, किस कारण से बेरोजगार हो, आपके पास जॉब की अवेलेबिलिटी नहीं है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं यहां तक। चलिए, तो इनवॉलेंट्री unemployment जो होता है इसमें कई सारे unemployment को इंक्लूड किया जाता है, जिसमें पहला नंबर आता है स्ट्रक्चरल unemployment. नाम से क्लियर है, स्ट्रक्चरल unemployment कहता है अगर इकोनॉमिक का स्ट्रक्चर बदल रहा हो और उसके कारण unemployment आ जाए, जैसे मान लीजिए पॉपुलेशन अभी कम था, पॉपुलेशन बढ़ता चला जा रहा है, ठीक है, तो सबको जॉब तो तुरंत नहीं मिल जाएगा ना, तो पॉपुलेशन बढ़ने के कारण अगर unemployment आ जाए इसके तो ये स्ट्रक्चर unemployment कहलाएगा। अगर slow rate of capital formation हो, जिस तरह से लेबर बढ़ रहे हैं उस तरह से कैपिटल नहीं बढ़ रहा हो, ठीक है, तब भी लेबर का डिमांड का शॉर्टेज आ जाएगा, ठीक है। तो जब इकोनॉमिक का स्ट्रक्चर में चेंजेस आए तो उसके कारण जो unemployment आता है वो कहलाता है स्ट्रक्चरल unemployment. बेसिकली क्या बोल सकते हैं, रैपिड पॉपुलेशन ग्रोथ अगर हो रहा हो या slow rate of capital formation हो रहा हो, तो इसके कारण जो unemployment क्रिएट होगा वो स्ट्रक्चरल unemployment कहलाएगा। ठीक है? कहता है इस प्रकार का unemployment स्किल मिसमैच के कारण भी होता है। मान लीजिए स्किल चाहिए, भाई मैंने भी एग्जांपल दिया था ना, एमएस एक्सेल में वर्क करने वाला, और जो व्यक्ति पहुंचा उसके पास क्या है, एमएस वर्ड में काम करने वाला है वो, ठीक है, तो इसके कारण उसको जॉब तो नहीं मिलेगा ना, ये समस्या है। तो इस कारण से भी ये unemployment क्रिएट होता है। और ये बेसिकली कहा जाता है लॉन्ग टर्म का नेचर होता है, इसका नेचर जो होता है लॉन्ग टर्म होता है, क्योंकि देखिए पॉपुलेशन का जो ग्रोथ है वो तुरंत तो होता नहीं है, है ना, कैपिटल फॉर्मेशन जो तुरंत तो होता नहीं है, तो इस प्रकार का जो unemployment होगा वो लॉन्ग टर्म नेचर का होगा। क्लियर है? तो ये था स्ट्रक्चर unemployment. मुझे उम्मीद है आपको पूरी तरह से समझ में आ रहा होगा। अब है डिस्गाइज्ड unemployment, इसको छुपी हुई बेरोजगारी भी कहते हैं, है ना। ये बेसिकली एग्रीकल्चरल सेक्टर में देखने को मिलता है। होता क्या है, अगर कोई व्यक्ति एक लैंड में काम, मतलब कुछ लोग काम कर रहे हैं, one two three four person, ठीक है, अगर ये लोग मिल करके कुछ प्रोडक्शन कर रहे हैं, मान लीजिए कितना वन क्विंटल राइस का प्रोडक्शन कर रहे हैं, अगर थ्री और फोर पर्सन को वहां से निकाल भी दिया जाए तब भी वन क्विंटल का प्रोडक्शन ये दोनों मिलकर कर लेगा। तो ये तीन चार तो फालतू में वहां पे है ना, कि तीन चार देख करके तो लग रहा है they are employed but actually उसके होने ना होने से कुछ कंट्रीब्यूशन नहीं आ रहा है, ठीक है। एक क्विंटल दो लोग भी मिलकर कर पा रहे थे, चार लोग भी एक क्विंटल ही कर पा रहे हैं, तो दो लोग जो एक्स्ट्रा हम उसमें डाल दिए हैं, ठीक है, वो क्या है, देख के लगता है कि they are employed but actually they are unemployed. और वो किस तरह के अनएम्प्लॉयड है, डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयड है, ठीक है। मतलब ये जो तीन और चार व्यक्ति जो है, इसकी मार्जिनल प्रोडक्टिविटी क्या है, जीरो है। यहाँ पे जो लेबर का मार्जिनल प्रोडक्टिविटी हो गया वो क्या हो गया, जीरो हो गया। क्यों? क्योंकि उसके आने से प्रोडक्शन में कोई चेंजेस नहीं हुआ, उसके जाने से भी प्रोडक्शन में कोई चेंजेस नहीं हुआ, तो उसके आने से कोई प्रभाव पड़ा ही नहीं, तो प्रोडक्शन में कोई चेंजेस हुआ ही नहीं, तो उसकी प्रोडक्टिविटी जीरो ही हुई, ठीक है। तो ये basically developing economy, less developed economy में देखने को मिलता है, एग्रीकल्चर सेक्टर में ज्यादातर, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है डिस्गाइज्ड unemployment अर्थात छुपी हुई बेरोजगारी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब है फ्रिक्शनल unemployment. कहता है मार्केट कंडीशंस में चेंजेस के कारण, या फिर मान लीजिए लेबर स्ट्राइक कर दिया हो, ठीक है, लेबर कुछ सस्पेंड कर दिया हो लोगों को, है ना, तो उस कारण से जो unemployment आता है वो फ्रिक्शनल unemployment आता है। या फिर मान लीजिए आप एक जॉब को स्विच करके दूसरे जॉब में जा रहे हैं, तो जो गैप आया, टाइम गैप आया उसके बीच में, जैसे आप ए प्लेस पे काम कर रहे थे, ए से बी पे गए, ठीक है, ये जो टाइम गैप था इतना बीच में, है ना, वो हमारा जो unemployment होगा वो फ्रिक्शनल unemployment होगा। साथ ही साथ इसमें यह भी कहा जाता है कि मान लीजिए हम पंद्रह साल के हो गए, मतलब अब तो ज्यादा है एज हमारा, लेकिन मान लेते हैं पंद्रह साल के हो गए, मतलब अब हम लेबर फोर्स वाले कैटेगरी में आ सकते हैं। क्यों? क्योंकि मेरे अंदर विलिंगनेस भी आ गया अब काम करने का, हम काम ढूंढ रहे हैं, ठीक है। तो हम लेबर फोर्स में एंट्री मार दिए, लेकिन तुरंत तो जॉब नहीं मिलेगा ना। मान लीजिए 2022 से हम प्लान किए कि अब हमको जॉब चाहिए, पंद्रह साल से प्लस हम हो गए हैं, जो करंट वेज है उस पर काम हम करने को रेडी हैं, लेकिन 2023 में उसको जॉब मिला, ठीक है। ढूंढना शुरू कब किए, लेबर फोर्स में एंट्री कब हुआ मेरा, 2022 में, काम मिला कब, तेईस में। तो ये जो गैप था, इस गैप में जो हम अनएम्प्लॉयड रहे हैं, ठीक है, ये कहलाता है बेसिकली फ्रिक्शनल unemployment, ठीक है। क्या क्या चीजें, जॉब स्विच करने में भी अगर जो अनएम्प्लॉयड होता है, मतलब जो टाइम गैप होता है वो unemployment फ्रिक्शन होगा। स्ट्राइक वगैरह के कारण कंपनी सस्पेंड कर दिया हो किसी को, उसके कारण जो वो अनएम्प्लॉयड रहा तो वो क्या कहलाएगा, फ्रिक्शनल unemployment. ये बेसिकली इंडस्ट्रियल सेक्टर में ज्यादा देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए, मुझे उम्मीद है यहां तक आपको समझ में आया होगा। तो अब नेक्स्ट है साइक्लिकल unemployment, चक्रीय बेरोजगारी। ये क्या होता है भाई? कहता है इकोनॉमी में पता है ना, जो एडवांस्ड इकोनॉमी, कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी होते हैं, वहां पे हमेशा एक फ्लो चलता रहता है। कौन सा?
प्रोस्पेरिटी का, रिसेशन का, डिप्रेशन का, रिकवरी का, फिर ये फ्लो जो है कंटिन्यू चलता रहेगा। तो जब रिसेशन से डिप्रेशन की ओर पहुँचता है तो उस, उस समय क्या होता है ना, मार्केट में चूँकि डिमांड वगैरह घट जाता है, प्रोडक्ट का डिमांड नहीं हो रहा है रिसेशन डिप्रेशन के समय में, ठीक है, तो जो कंपनी होते हैं लेबर को हटाने लगते हैं जॉब से, ठीक है, तो वहाँ पे लोग क्या हुए, बेरोजगार होने लगते हैं। तो ये जो बेरोजगार हुए वो हो गया चक्रीय बेरोजगारी, मतलब साइक्लिकल unemployment. ये लॉन्ग टर्म नेचर का नहीं होता, शॉर्ट टर्म नेचर का होता है। क्यों? क्योंकि जब इकोनॉमी नीचे फॉल करने लगता है, डिप्रेस होता है, तो फिर रिवाइव भी तो करना शुरू कर देता है, ये साइकिल चलता है, फिर रिवाइव करेगा तो unemployment दूर हो जाएगा, ठीक है। तो ये चक्र के कारण, ये जो साइकिल है फ्लक्चुएशंस के कारण अगर unemployment आ रहा है तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, साइक्लिकल unemployment, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है क्रोनिक unemployment. कहता है chronic unemployment basically long term nature का होता है, लॉन्ग टर्म फीचर्स होता है, ठीक है। कहता है कि ड्यू टू क्या ऐसा सिचुएशन ना कि due to vicious circle of poverty वगैरह के कारण, मतलब क्या हुआ, when unemployment tend to be a long term features of a country, मतलब एक कंट्री का लंबा समय लॉन्ग टर्म फीचर बता रहा हो, उसके कारण अनएम्प्लॉयड है, मतलब विशियस सर्कल ऑफ पॉवर्टी, अगर कंट्री में विशियस सर्कल ऑफ पॉवर्टी है, ठीक है, तो उसके कारण से बेरोजगार बना रह रहा है बहुत समय से, ठीक है, तो वो क्या कहलाएगा, क्रोनिक unemployment, ठीक है। या फिर जो हमारे पास रिसोर्सेज है उसका यूटिलाइजेशन हो ही नहीं रहा है देश में, धीरे धीरे हमेशा हो रहा है, तो उसके कारण जो unemployment है वो क्या कहलाएगा, क्रोनिक unemployment, ठीक है। नेक्स्ट है टेक्नोलॉजिकल unemployment, मतलब तकनीकी बेरोजगारी। क्या होता है ना, जब न्यू टेक्नोलॉजी आता है या मशीन्स वगैरह जो है उसका टेक्नोलॉजी इंप्रूव हो जाता है, ठीक है, तो उसके कारण ना वो लेबर को रिप्लेस करने लगता है। अगर मान लीजिए एक दस लेबर मिलकर कोई काम कर रहा था, उसके जगह पे एक मशीन लगा दी जो एक लेबर ही ऑपरेट कर रहा है, वो दस लोगों का काम करने लगा, तो नौ लोग तो बेरोजगार हो गए ना। ये क्या कहलाएगा, टेक्नोलॉजिकल unemployment, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है कैजुअल unemployment. कैजुअल अन, देखिए ये रिलेटेड है कैजुअल लेबर से। कैजुअल लेबर कौन होता है, जो day day to day basis पे जो काम करते हैं, वेज रेट पे, है ना, वो। तो इसमें क्या होता है, कभी कभी ना रॉ मटेरियल का शॉर्टेज आ गया, या फिर मान लीजिए डिमांड घट गया, तो उन लोगों को जो डिमांड घटता है, उन लोगों, उन लोग जो अनएम्प्लॉयड होते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं, कैजुअल unemployment. क्लियर। फिर है सीजनल unemployment. सीजनल unemployment क्या, सीजन टू सीजन अगर चेंज हो रहा हो, जैसे एग्रीकल्चर सेक्टर बेस्ट एग्जांपल है, जिस समय खेती का समय होता है उसमें दे आर वेरी एम्प्लॉयड, है ना, दे आर वेरी बिजी, लेकिन जैसे सीजन खत्म हुआ उस चीज का तो उसके बाद वो बेरोजगार हो जाते हैं, ठीक है। जैसे धान का समय आया, राइस का प्रोडक्शन जिसमें होता है बरसात के समय, तो उसमें दे आर एम्प्लॉयड, लेकिन जैसे ही राइस वगैरह का प्रोडक्शन कंप्लीट हो जाता है, है ना, उसके बाद फिर क्या होता है, उसके बाद कुछ नहीं, बैठे हुए हैं, बेरोजगार हो जाते हैं फिर वो, ठीक है। ये होता है seasonal unemployment, season to season बेरोजगार होना, फिर सीजन टू सीजन एम्प्लॉयड हो जाना, ठीक है।
तो ये था unemployment का मीनिंग, उसमें यूज होने वाले डिफरेंट टर्मोलॉजी और डिफरेंट types of unemployment, ठीक है। मुझे उम्मीद है ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होगा, है ना। अगर क्लियर हुआ है तो कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए तो, ठीक है। तो आज का यहीं तक, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे फिर से हम लोग। आज यहीं पे धन्यवाद।